Hello everyone, welcome to the study concept. Madhya Pradesh की सामान्य ज्ञान की सीरीज में ये अगला वीडियो है जो कि पर्यटन स्थल Khajuraho के ऊपर मैंने पूरा बनाया है। और इस वीडियो में Khajuraho जो पर्यटन स्थल है, जो मध्य प्रदेश का एक इंपॉर्टेंट टूरिस्ट प्लेस है, उसके बारे में पूरी जानकारी इसमें लेंगे। एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से Khajuraho जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पर मध्य प्रदेश के अलावा अन्य जो एग्जाम्स होते हैं उसमें क्वेश्चंस अवश्य बनते हैं। तो this is very important topic about the exams purpose, so watch that video till end. तो अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने सभी ग्रुप्स में। और अभी तक मेरा चैनल जो स्टडी Concept है इसको आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर आप क्लिक करें अगर आप नोटिफिकेशन चाहते हैं, क्योंकि नोटिफिकेशन इसके अलावा आपको नहीं मिलेंगे जब तक कि आप बेल आइकन नहीं करेंगे। और ऑल नोटिफिकेशन, बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशंस के नाम से जो एक ऑप्शन आएगा उसको आपको अलाउ करना है, रेडियो बटन होंगे उसको आपको अलाउ करेंगे तब जाके ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन आपको हर वीडियो के मिलेंगे। ध्यान रहे कई लोगों ने ऑल नोटिफिकेशंस को जो ऑप्शन है उसको चूज नहीं किया है, चुना नहीं है, इस कारण से नोटिफिकेशन उनको नहीं मिल रहे हैं, इसलिए इसको आप जरूर चुनें और इसके बाद में आपको सारे नोटिफिकेशंस सभी वीडियोस के आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करता हूँ मध्य प्रदेश के सामान्य ज्ञान में Khajuraho पर्यटन स्थल के बारे में पूरी जानकारी, जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और one of the important tourism place in Madhya Pradesh Khajuraho. आइए सबसे पहले जान लेते हैं Khajuraho के बारे में एक छोटा सा आइडिया कि Khajuraho आखिर है कहाँ पर और किस तरीके से सिचुएटेड है। मध्य भारत के मध्य प्रांत में ये छतरपुर जिले में स्थित है, एक छोटा सा कस्बा है, ठीक है ना, छतरपुर जिला है उसके अंतर्गत पड़ता है ये Khajuraho. और छतरपुर को ही मध्य प्रदेश में आ, ये टीकमगढ़ के बाजू में ही स्थित है ये, और मध्य प्रदेश के उत्तर क्षेत्र में ये पड़ता है। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Khajuraho भारतीय आर्य स्थापत्य और वास्तुकला का एक नायाब मिसाल है, यानी कि यहाँ पर जो भारतीय आर्य आए थे उन आर्यों की जो स्थापत्य कला है उसके बारे में और उसकी वास्तुकला का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बेजोड़ नमूना यहाँ पर आपको मिलता है Khajuraho में। Khajuraho को इसके अलंकृत मंदिरों की वजह से जाना जाता है। यहाँ पर जो मंदिर हैं जिनको जिनका कि निर्माण चंदेल वंश ने करवाया था, उसकी वजह से ये Khajuraho बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है पूरे वर्ल्ड में और एक टूरिस्ट प्लेस मध्य प्रदेश का स्पेसिफिक रूप से सबसे अधिक हाईएस्ट हाईएस्ट जो टूरिस्ट रेशो बनता है वो मध्य प्रदेश के Khajuraho में ही बनता है। और देश की सर्वोत्कृष्ट मध्यकालीन स्मारक है यहाँ पर। पूरे देश में जो मध्यकालीन स्मारक हैं सबसे अधिक तो वो पाए जाते हैं सिर्फ Khajuraho में ही।
चंदेल शासकों ने, जैसे कि मैं बता चुका हूँ, Khajuraho जो पर्यटन स्थल है सबसे ज्यादा अगर यहाँ पर किसी के बारे में जानकारी मिलती है तो चंदेल वंश की जानकारी इसमें मिलती है। चंदेल शासकों ने ही यहाँ पर जो मंदिरों का निर्माण करवाया था, जो कि मंदिर क्या भारतीय आर्य स्थापत्य और वास्तुकला का एक नायाब मिसाल जो पेश करते हैं, वो चंदेल वंश के शासक, उन्होंने ही यहाँ पे मंदिरों का निर्माण करवाया था। कब करवाया था? 900 से लेके 1130 की ईस्वी के मध्य यहाँ पर मंदिरों का निर्माण चंदेल वंश ने करवाया था। ठीक है, इतिहास में इन मंदिरों को सबसे पहले जो उल्लेख मिलता है, ठीक है ना, जो इतिहास में अगर उल्लेख कहीं मिलता है तो वो कब मिलता है? अबू रिहान अल बुरूनी, ठीक है, जो कि और कब आया था? 1022 में, ठीक है ना, आया था। और उसके बाद में अरब मुसाफिर आया था इब्न बतूता, ठीक है ना, ये अफ्रीकी था, ठीक है, अफ्रीकी एक मुसाफिर था जो कि यहाँ पर आया था। तो उन्होंने जो लेख लिखे, जिस तरीके से उन्होंने पूरा ब्यौरा प्रस्तुत किया, उसमें इसके बारे में जानकारी मिलती है इन मंदिरों के बारे में, ठीक है ना। तो ये आपको बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको आपको इसी तरीके से याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अबू रेहान अल बुरूनी जो कि 1022 में आया, ईस्वी में आया था, और अरब मुसाफिर जो अफ्रीकी मुसाफिर है इब्न बतूता, ठीक है ना, ये अफ्रीकी मुसाफिर था, ये भारत में आया था। आइए अब जान लेते हैं प्राचीन काल में इसको किस नाम से जानते थे। प्राचीन काल में इस क्षेत्र को Khajuraho को वत्स नाम से जानते थे। मध्यकाल में इसको जेजाक भुक्ति के नाम से जाना जाना गया। उसके बाद में जब मध्यकाल खत्म हुआ तो उसके बाद में 14वीं शताब्दी में, ठीक है ना, के बाद में इस यहाँ पर बुंदेलखंड के नाम से ये जाना गया, ठीक है। तो ये तीन तीनों जो काल रहे उसमें अलग अलग नाम से Khajuraho का आ, आ, को जाना गया। प्राचीन काल में वत्स के नाम से ये पॉपुलर हुआ, मध्यकाल में इसको जेजाक भुक्ति नाम दिया गया और 14वीं शताब्दी के बाद में ये बुंदेलखंड नाम से जाना गया। यहाँ पे कि बुंदेलखंड के नाम से यहाँ पे राजा बुंदेला, ठीक है ना, राजा बुंदेला यानी कि बुंदेला जो वंश था उसने यहाँ पे राज किया। उसके बाद में ये जो क्षेत्र है ये बुंदेलखंड नाम से पॉपुलर हुआ। चंदेल वंश ने ही यहाँ पर Khajuraho में राज किया, ध्यान रहे। तो यहाँ पे क्या, Khajuraho के चंदेल वंशों के उत्थान कब से, 10वीं सदी से, ठीक है ना, शुरू से माना जाता है। जो 10वीं सदी शुरू हुई तब से इसको माना जाता है चंदेल वंश को, ठीक है। और 1000 साल पहले यहाँ पर, 1000 साल पहले यानी कि अभी कितना चल रहा है, अभी 2000 चल रहा है, 2020, ठीक है ना। तो ये जो आए थे चंदेल जी आए थे 922 के आसपास यहाँ पर, ठीक है ना। चंदेलों ने यहाँ पर राज किया और 922 से लेके 14वीं शताब्दी तक, 14वीं सदी मान के चलें, 14वीं सदी तक इन्होंने यहाँ पर राज किया। तो तब तक यानी कि टोटल कितना, 1000 साल बीत गए इस समय को। तो 1000 साल पहले यहाँ पर कला प्रेमी चंदेल राजाओं ने करीब 84 बेजोड़ और लाजवाब मंदिरों का निर्माण करवाया था। जो Khajuraho के मंदिर हैं वो कुल कितने थे, 84 मंदिर यहाँ पर चंदेलों ने यहाँ पर निर्माण करवाया था, जो कि कला के मामले में बहुत ही ज्यादा बेजोड़ और लाजवाब मंदिर थे, ठीक है ना। लेकिन इनमें से अभी सिर्फ कितने 22 मंदिरों की ही खोज हो पाई है। कुल दसवीं शताब्दी में, यानी कि दसवीं शताब्दी में अगर देखा जाए तो 922 से मंदिरों का निर्माण चालू हुआ, लेकिन असल में ये 950 से लेके 1050 ईस्वी के बीच में ही मंदिरों का निर्माण को माना गया है। यहाँ पर अगर इतिहास में देखा जाए, किताबों में पाया गया है, तो मंदिरों का निर्माण इस समय करवाया और टोटल चौरासी बेजोड़ मंदिरों का यहाँ पर निर्माण करवाया गया था, जिसमें कि अभी पुरातत्व विभाग ने सिर्फ बाईस मंदिरों की ही खोज कर पाया है। यद्यपि दूसरे जो पुरावशेष हैं, ठीक है ना, वो उसका प्रमाण प्राचीन टीलों तथा बिखरे वास्तुखंडों के रूप में आज भी Khajuraho के आसपास देखे जा सकते हैं। यानी कि अभी टोटल 22 मंदिर जो कि वहां पर आपको देखे जा सकते हैं, लेकिन पुरातत्व विभाग ने वहां पर जो प्राचीन प्रमाण मिले हैं, वहां पे प्राचीन जो टीले मिले हैं, वो टीलों में भी कहीं ना कहीं पे मंदिरों के प्रमाण पाए जा सकते हैं भविष्य में, और उनसे अंदाजा लगा सकता है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ अंदर आंतरिक रूप में कोई चीज जरूर है, ठीक है ना। और बिखरे हुए वास्तुखंड, वहां पे बिखरे हुए जो टूटे फूटे पत्थर हैं, ठीक है ना, और जो वहां पे पार्ट पड़े हुए हैं, उससे Khajuraho के आसपास के ये प्रमाण देखे जा सकते हैं। आइए अब समझ लेते हैं परिचय। Khajuraho का जो परिचय है, Khajuraho जैसे कि बता चुका हूँ चंदेल शासकों का प्राधिकार का ये प्रमुख स्थान था। शुरू से ही 900, ठीक है ना, 900 से यानी कि 922 मैं बता चुका हूँ, 922 से लेके चौदहवीं शताब्दी तक, चौदहवीं जो सदी है, ठीक है ना, तब तक चंदेलों ने यहाँ पर राज किया, ठीक है ना, जिन्होंने यहाँ पर अनेक तालाबों, शिल्पकला की भव्यता और वास्तु कलात्मक सुंदरता से सजे विशाल मंदिर बनवाए, ठीक है ना, चंदेलों ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी भी क्वेश्चन बनता है तो आप ये बता सकते हैं कि Khajuraho के मंदिरों का निर्माण करवाया वो चंदेल शासकों ने करवाया। कब करवाया था ये? ये अगर देखा जाए तो ये 950 से लेके 1050 ईस्वी के मध्य के ही इतिहास में जानकारी मिलती है। शुरुआ का जो शुरू का मंदिर है, ठीक है ना, जो कि चंद्रदेव वर्मन ने इसका निर्माण करवाया हनुमान मंदिर का, वो 922 में इसका प्रमाण मिलता है। लेकिन ओरिजिनल जो मंदिर बनवाए गए, ठीक है ना, वो 950 से लेके 1050 ईस्वी के मध्य बनवाए गए, ठीक है। यशोवर्मन ने विष्णु का मंदिर बनवाया है ना, जो अब लक्ष्मी लक्ष्मण मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है, यशोवर्मन, ठीक है ना। यहाँ पे जितने भी चंदेल शासक कहलाए उनके पीछे वर्मन लिखा हुआ याद रखना, ठीक है ना, चंद्र देव वर्मन, इसने ये जो राजा था इसने ही चंदेल वंश की स्थापना की थी, चंद्रदेव वर्मन ने। उस, उसी से इसका नाम जो चंदेल वंश कहलाया चंद्रदेव से, ठीक है ना। उसके बाद में ये आ, आप इसका जो पीछे है वर्मन हमेशा आया है, यशो यशोवर्मन, ठीक है ना, और उसके बाद में बाकी जो भी आए हैं उनके पीछे वर्मन जरूर लिखा गया। और भी हैं, कईयों के पीछे नहीं भी लिखाया गया, जैसे राजा दंग हैं, ठीक है ना, उन वो भी चंदेल वंश के ही थे। तो यशोवर्मन ने जो विष्णु मंदिर बनवाया था वो अब लक्ष्मण मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है, जो कि Khajuraho में है। विश्वनाथ, पार्श्वनाथ और वैद्यनाथ मंदिर राजा दंग के समय के। देखिए बता चुका हूँ, राजा दंग भी जो जिनके आगे सरनेम वर्मन के नाम से नहीं है, ठीक है ना, तो दंग, राजा दंग के नाम से जानते हैं। तो ये भी चंदेल वंश के थे, जो कि इन्होंने निर्माण करवाया, इन्हीं के समय के हैं ये विश्वनाथ मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर और वैद्यनाथ मंदिर राजा दंग के समय के हैं, जो यशोवर्मन के उत्तरावर्ती थे, यानी कि जो यशोवर्मन हुए उसके बाद में राजा दंग आए थे, ठीक है। उत्तरावर्ती का मतलब ये है। Khajuraho का जो इंपॉर्टेंट मंदिर है वहां पर स्थित, वो है सबसे बड़ा और महान मंदिर अनेश्वर कंदारिया महादेव मंदिर, ठीक है ना, जो आज भी बहुत ही ज्यादा विशाल रूप में है और काफी इसकी मान्यता है, ठीक है ना, जिसको कि राजा गंडा ने बनवाया था, ठीक है ना। राजा गंडा जो कि चंदेल वंश के ही थे, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। तो जितने भी चंदेल वंश के शासक समय समय पे आए, 950 से लेके 1050 के आसपास, उन सभी ने ये मंदिरों का निर्माण ज्यादा से ज्यादा करवाया है। उसके बाद में भी मंदिर का निर्माण लगातार चलता रहा, 14वीं सदी तक ये निर्माण चलता रहा, यानी कि टोटल 500 वर्ष मान के चलें तो 500 वर्षों तक चंदेलों ने यहाँ पर राज किया, 5 सदी तक यहाँ पर राज किया और तब तक यहाँ पर मंदिरों का निर्माण होता रहा, ठीक है। जैसे ये बता चुके हैं चौरासी मंदिरों का निर्माण यहाँ पर करवाया था चंदेलों ने, ठीक है ना। इसके अलावा कुछ अन्य उदाहरण हैं, जैसे कि बावन, आदिनाथ, जवारी, चतुर्भुज, ठीक है ना, और दूल्हादेव के कुछ छोटे किंतु विस्तृत रूप में संकल्पित मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। यानी कि बहुत से मंदिरों का निर्माण लगातार यहाँ पर चलता रहा चंदेलों के समय पर। अब इसके इतिहास के बारे में जान लेते हैं Khajuraho का। Khajuraho का जो प्राचीन नाम था वो था खजुरवाहक, ठीक है ना, खजुरवाहक नाम इसका प्राचीन नाम था। इसको आपको इस तरीके से समझना है। 900 से लेके 1150 ईस्वी के बीच चंदेल राजपूतों के राजघरानों के संरक्षण में राजधानी और नगर था ये, ठीक है ना। चंदेल राजपूत के जो राजघराने थे उनके संरक्षण में जो खजूरवाहक था, जो प्राचीन नाम था, वो एक राजधानी और नगर था, ठीक है ना, जो एक विस्तृत क्षेत्र जिजाग भुक्ति के शासक थे, ठीक है ना। जिजाग भुक्ति जैसे कि बता चुका हूँ, प्राचीन नाम इसका था, है ना, जिजाग भुक्ति। तो जिजाग भुक्ति के ये शासक रहे और उससे पहले का जो नाम था वो था वत्स, ठीक है ना। वत्स के बाद में फिर बना जिजाग भुक्ति, उसके बाद में फिर जिजाग भुक्ति के बाद में फिर बुंदेलखंड इसका नाम पड़ा, ठीक है ना, जो कि अभी मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में आता है, ये इसमें लिखा गया है, ठीक है। तो ये इसका इतिहास है। आगे चलते हैं।
आइए अब समझ लेते हैं चंदेल वंश की जो नींव थी वो किसने डाली थी। चंदेल राज की नींव आठवीं ईस्वी में महोबा के चंदेल नरेश चंद्रवर्मा ने डाली थी। चंद्रवर्मा, ठीक है ना। तो चंद्रवर्मा में बताया ना, चंद्रदेव वर्मन जो थे, ठीक है ना, वो चंद्रवर्मा ने इसकी नींव डाली थी। तब लगभग पांच सदी तक चंदेलों ने राज्य सत्ता जिजाऊ भुक्ति स्थापित रही, ठीक है ना, जो जिसे कि जुझोती कहते हैं, जुझोती में स्थापित रही। इनका जो मुख्य दुर्ग था वो कालिंजर तथा मध्य अधिष्ठान महोबा में था, ठीक है ना। जो इनका मुख्य दुर्ग कालिंजर में और मुख्य अधिष्ठान महोबा में स्थित था। ग्यारहवीं सदी के उत्तरार्ध में चंदेलों ने पहाड़ी किलों को अपनी गतिविधियों का केंद्र बना लिया था, ठीक है ना। लेकिन Khajuraho का धार्मिक महत्व कब चौदहवीं सदी तक बना रहा, ठीक है ना। यानी कि ग्यारहवीं सदी से इन्होंने जो वहाँ की पहाड़ी हैं उसको अपना गतिविधियों का केंद्र बना, वहीं पे इन्होंने मंदिरों का निर्माण करवाया, लगातार चलता रहा और इसका जो धार्मिक महत्व था ये चौदहवीं सदी तक बना रहा, ठीक है ना। इस काल में जो अरबी यात्री था इब्न बतूता, ठीक है ना, ये यहाँ पर, ठीक है ना, योगियों से मिलने आया था। अरबी यात्री यानी कि जो अफ्रीकी, इसको अफ्रीकी बोल सकते हैं, अफ्रीकी है, कई किताबों में लिखा हुआ है। इब्न बतूता ये अफ्रीकी यात्री था जो कि यहाँ के योगियों से मिलने आया था। Khajuraho धीरे धीरे नगर से गांव में परिवर्तित हो गया और फिर लगभग विस्मृति में खो गया था। यानी कि धीमे धीमे करके ग्यारहवीं से लेके चौदहवीं शताब्दी तक इसका काफी कुछ अस्तित्व बना रहा, लेकिन धीमे धीमे करके यहाँ पर Khajuraho का नाम धीमे धीमे खत्म हुआ, धीमे धीमे ये गांव में परिवर्तित हुआ और फिर बाद में ये इस इतिहास के पन्नों में यानी कि विस्मृति में ये खो गया। अच्छा, उसके बाद में इसकी खोज की गई क्योंकि ये काफी कुछ जंगलों के बीच में घिरा रहा, काफी घने जंगल थे यहाँ पर, तो यहाँ पे मंदिरों की खोज हुई। कब? 1838 में, जब ब्रिटिश काल का दौर चला, उस समय एक ब्रिटिश इंजीनियर किसने, कैप्टन टी एस बर्ट ने अपनी यात्रा के दौरान, है ना, अपने कहारों से इसकी जानकारी मिली। जो इनके कहार थे, जो इसके, इनकी सारी जो भी जानकारी लेते थे, यानी कि जो इनके साथ में चलते थे, उनसे इस क्षेत्र के बारे में जानकारी मिली। उन्होंने जंगलों में लुप्त इन मंदिरों की खोज की तथा उनका आलंकारिक विवरण बंगाल एशियाटिक सोसाइटी के समक्ष प्रस्तुत किया, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था। 1838 में Khajuraho की खोज की गई, ठीक है ना, किसने? British engineer captain T S Burt के द्वारा यात्रा के दौरान इसकी खोज की गई और उसके बाद में इसको कहा, इसका विवरण बंगाल एशियाटिक सोसाइटी के समक्ष प्रस्तुत किया गया। 1843 से लेकर 1847 के बीच छतरपुर के स्थानीय महाराजा ने इन मंदिरों की मरम्मत कराई फिर बाद में, ठीक है ना। वहाँ के जो स्थानीय महाराज थे, जब इसकी जानकारी मिली तो उन महाराज ने को पूरा का पूरा जुम्मा सौंपा और उसके बाद में इसकी मरम्मत करवाई। जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम ने इस स्थान पर अठारह सौ बावन के बाद कई यात्राएं की।
इन मंदिरों की व्यवस्थाबद्ध वर्णन अपनी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो रिपोर्ट है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है ना, की रिपोर्ट्स में इसका काफी कुछ विवरण दिया गया। अब ये Khajuraho का जो स्मारक है वो भारत के पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग की देखभाल में इसका निरीक्षण कर रहा है और इसके निरीक्षण में ये पूरे कार्य चल रहे हैं, ठीक है ना, जिसमें कि अनेक टीलों की इन्होंने खुदाई भी की है, इसका कार्य करवाया गया और लगभग 18 स्थानों की पहचान इसमें कर ली गई, ठीक है। Khajuraho को यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर में शामिल किया, कब किया गया था? अठारह सौ उन्नीस सौ छियासी में, 1986 में इसको यूनेस्को ने अपने विश्व धरोहर में इसको शामिल किया और इसको विश्व धरोहर स्थल का दर्जा प्राप्त हुआ था। आइए अब देखते हैं पर्यटन स्थल के बारे में पूरी जानकारी। Khajuraho एक पर्यटन और पुरातात्विक स्थल है, जैसे कि आप इसके बारे में जानकारी मैं दे चुका हूं आपको, ठीक है ना, जिसमें हिंदू जैन मूर्तिकला से सुसज्जित 25 मंदिर तथा 3 संग्रहालय हैं यहाँ पर। ध्यान रहे, हिंदू और जैन की जो मूर्तिकला के सुसज्जित 25 मंदिर हैं और 3 यहाँ पर संग्रहालय हैं। 25 मंदिरों में से 10 जो मंदिर हैं वो विष्णु को समर्पित हैं, ठीक है ना, जिसमें कि एक सशक्त मिश्रित रूप में वैकुंठ शामिल है, ठीक है ना। 9 मंदिर शिव के हैं इसमें, एक सूर्य देवता का है और एक रहस्यमय योगिनियों का मंदिर है यहाँ पर, और 5 मंदिर दिगंबर जैन समुदाय के हैं, ध्यान रहे, ठीक है ना, के तीर्थकरों के हैं। Khajuraho के मंदिर में 3 बड़े शिलालेख भी मिले हैं, ठीक है ना, जो कि चंदेल नरेश गंड और यशोवर्मन के समय के हैं। 7वीं सदी में यहाँ पर चीनी यात्री युआन चांग ने Khajuraho की यात्रा की थी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपको इस तरीके से याद रखना है। 7वीं सदी में चीनी यात्री युआन चांग ने Khajuraho की यात्रा की थी। आज उसी समय इनको, उस समय भी जब ये आया था चीनी यात्री युआन चांग, उस समय भी इनने अपनी जो जानकारी लिखी है, ठीक है ना, इन्होंने उसमें ये इन्होंने लिखा है कि इसमें अनेक मंदिर उस समय भी इन्होंने वहां पर देखे थे, ठीक है ना, उस समय भी अनेक मंदिरों को वहां पर देखा था इसने, किसने? चीनी यात्री युआन चांग ने, जो कि जिस समय की 7वीं सदी में इसने Khajuraho की जब यात्रा की थी। आइए अब देखते हैं सभी मंदिरों के बारे में थोड़ा थोड़ी जानकारी। लक्ष्मण मंदिर जिसके बारे में, ये एक वैष्णव मंदिर है, पंचायतन शैली का संधार मंदिर है ये। इस मंदिर को 930 से लेकर 950 ईस्वी के बीच में चंदेल शासक यशोवर्मन ने बनवाया था। ध्यान रहे, 930 से लेके 950 ईस्वी के बीच चंदेल शासक यशोवर्मन ने लक्ष्मण मंदिर को बनवाया था। पहले भी मैंने इसके बारे में आपको बताया है, ठीक है ना। यशोवर्मन की तरह ने इसको बनवाया था लक्ष्मण मंदिर, जो कि पहले किस नाम से जानते, जानते थे? सूर्य मंदिर के नाम से जानते थे, विष्णु मंदिर, सॉरी विष्णु मंदिर के नाम से इसको जानते थे, लेकिन बाद में ये समय रहते ये लक्ष्मण मंदिर के रूप में ये बदल गया, जिसको कि चंदेल शासक यशोवर्मन ने 930 से लेके 950 ईस्वी के बीच में इसको बनवाया था।
अगला जो मंदिर है वो है विश्वनाथ मंदिर Khajuraho का। लगभग 1000 वर्ष पूर्व पंचायतन शैली का महाराजा दंगदेव वर्मन, ठीक है ना, दंगदेव वर्मन के द्वारा इस मंदिर को बनवाया गया। विश्वनाथ मंदिर में तीन सिर वाले ब्रह्मा जी की मूर्ति स्थापित है, ठीक है ना। अब इसका कुछ भाग खंडित हो चुका है, यानी कि ये खंडित रूप में मंदिर है पूरा, जिसका नाम है विश्वनाथ मंदिर। और इसको किसने बनवाया था? महाराज दंगदेव वर्मन के द्वारा इसको बनवाया गया था और इसमें तीन सिर वाले ब्रह्मा जी की मूर्ति स्थापित है। अगला जो मंदिर है वो है कंदारिया महादेव मंदिर। बहुत ही विशाल, सबसे बड़ा मंदिर है Khajuraho का ये। कंदरिया महादेव मंदिर Khajuraho का सब, मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर, ऊंचा और कलात्मक मंदिर है ये, ठीक है ना। यह मंदिर 109 फुट लंबा, 60 फुट चौड़ा और 116 फुट ऊंचा है, ठीक है ना। यह मंदिर शिव को, यानी कि भगवान शिव को समर्पित है, शिव जी को, ठीक है ना। इस मंदिर में शिवलिंग के अलावा तमाम देवी देवताओं की कलात्मक मूर्तियां हैं जो कि मन को मोह लेती हैं। बहुत ही अच्छी कलात्मक दृष्टि से सारी मूर्तियों को यहाँ पर उकेरा गया है और बनवाया गया है। कहाँ पर? कंदरिया महादेव, ठीक है, मंदिर में। और इसमें ये सबसे बड़ा मंदिर है Khajuraho का, ये आपको ध्यान रखना है। ये जो मंदिर है इसके प्रत्येक भाग में केवल दो या तीन फुट ऊंची ही मूर्तियों की संख्या कितनी है? आठ सौ बहत्तर। मतलब दो से तीन फीट की जो मूर्तियां हैं उनकी संख्या आठ सौ बहत्तर है इस मंदिर में। छोटी मूर्तियों की संख्या तो असंख्य है ये, मतलब उनकी गिनती नहीं की जा सकती है। पूरी समानुपातिक योजना की दृष्टि से इसमें बनाया गया है। इसका जो आकार है, खूबसूरत मूर्ति कला एवं भव्य वास्तुकला की वजह से ये मंदिर मध्य भारत में अपनी तरीके का एक शानदार मंदिर है, ठीक है ना। इसकी जो वास्तुकला है, ठीक है ना, और इसकी भव्यता, इसकी मूर्ति कला के कारण ये मध्य भारत का, ठीक है ना, और मध्यकाल के समय का ये अनोखा ही एकदम अपनी तरह का एक शानदार मंदिर है कंदरिया महादेव का मंदिर। अगला जो मंदिर है वो है चित्रगुप्त मंदिर Khajuraho का। चित्रगुप्त मंदिर पूर्व की ओर मुख वाला मंदिर है, यानी कि पूर्व की ओर इसका मुख है, इसकी जो दिशा है वो पूर्व मुखी है ये, ठीक है। ये मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है। चित्रगुप्त मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है। इस मंदिर के अंदर में पांच फुट ऊंचे सात घोड़ों का रथ में सवार भगवान सूर्य की प्रतिमा है यहाँ पर, ठीक है ना, जो कि मन को मोह लेती है। मनमोहक मूर्तियां यहाँ, यहाँ पर चित्रगुप्त मंदिर में स्थित है। इस मंदिर के दीवार पर राजाओं के शिकार तथा उनकी सभाओं के में समूह जो नृत्य होते हैं, होते थे उस समय, ठीक है ना, उसके दृश्य काफी खूबसूरती से उकेरे गए हैं, ठीक है ना, काफी अच्छी तरीके से इसमें बनाए गए हैं। यहाँ पे कि उस समय की जो सभा में सामूहिक नृत्य होते थे, ठीक है ना, और उस समय के राजा जो शिकार करते थे उसकी कला का बहुत ही नायाब तरीके से इस मंदिर में उकेरा गया है। इससे चंदेल की संपन्नता और उसके वैभव का पता चलता है कि उस समय चंदेल वंश कितनी संपन्नता के साथ में और कितने वैभव के साथ में यहाँ पर राज करते थे चंदे Khajuraho में, ठीक है ना। उस समय जो उसका नाम था क्या, जेजाक भुक्ति, ठीक है, उस समय की बात है।
अगला जो मंदिर है वो है जगदम्बी मंदिर, ठीक है ना। ये किसने बनवाया था? राजा गंडदेव वर्मन द्वारा ये इसका निर्माण हुआ था। ये मंदिर चित्रकूट मंदिर के ही समीप में स्थित है। चित्रकूट मंदिर है उसके बाजू में है। भगवान विष्णु के इस मंदिर में सैकड़ों वर्ष बाद जो छतरपुर के महाराज थे, ठीक है ना, उन्होंने यहाँ पे पार्वती की प्रतिमा स्थापित करवाई थी, इसलिए इस मंदिर को जगदम्बी मंदिर कहा जाता है। छतरपुर के महाराज कौन थे उस टाइम? छतरपुर में छतरपुर के महाराज जब रहे उस टाइम राजा छत्रसाल, जो छत्रसाल थे राजा, वो यहीं के महाराज थे, राजा छत्रसाल, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पर पार्वती की प्रतिमा यहाँ पर स्थापित करवाई थी सैकड़ों वर्ष बाद। जब यहाँ पर चंदेल वंश का शासन समाप्त हो गया था, उसके बाद में सैकड़ों वर्ष बाद में यहाँ पर राजा छतरपुर छतरपुर के जो महाराज हैं उन्होंने यहाँ पर पार्वती की प्रतिमा यहाँ पर स्थापित करवाई थी। उसके बाद में इसका नाम जगदम्बी मंदिर हो गया और ये चित्रगुप्त मंदिर के समीप में ही स्थित है। अगला जो मंदिर है वो है मंगतेश्वर मंदिर। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका मायने आज भी बहुत ही ज्यादा है। राजा हर्ष हर्षवर्मन द्वारा ये मंदिर बनवाया गया था 920 ईस्वी में, ठीक है ना। इस मंदिर में Khajuraho के चंदेल राजाओं के द्वारा बनाए गए सभी मंदिरों में सबसे पुराना माना जाता है ये। राजा हर्षवर्मन ने इसको 920 में बनवाया था। 922 में भी मंदिर हनुमान मंदिर बनाया, उससे पहले ये बनवाया गया 920 ईस्वी में। राजा हर्षवर्मन ने इसका, इसका निर्माण करवाया था। ये सबसे पुराने मंदिर में से एकमात्र ऐसा मंदिर है यहाँ पे आज भी पूजा अर्चना की जाती है, ठीक है ना। ये यहाँ पर आज भी पूजा और आरती यहाँ पर होती है, भगवान का भगवान की पूजा की जाती है। और ये सबसे पुराने मंदिर में से एक मंदिर है Khajuraho का, ठीक है ना। और इसका नाम क्या है? मंगतेश्वर मंतेगेश्वर मंदिर, ठीक है ना। अगला जो मंदिर है Khajuraho का वो है चौसठ योगिनी मंदिर। इसके बारे में एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो ये है Khajuraho में स्थित है, ठीक है। Khajuraho में चौसठ योगिनी मंदिर एक खुले मंदिर खुरदुरे ग्रेनाइट पत्थर से इस, इसका निर्माण हुआ है। उत्तरमुखी इस मंदिर का निर्माण कब हुआ था? नौ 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 सौ ईस्वी में माना जाता है, जबकि दसवीं शताब्दी के मध्य बने नागर शैली के उत्कृष्ट मंदिर चिकने बलुआ पत्थर से निर्मित है। यानी कि नौ नौ सौ ईस्वी में ये बना, उसके बाद में दसवीं शताब्दी में जो मंदिर बने हैं वो नागर शैली के उत्कृष्ट मंदिर हैं, चिकने बलुआ पत्थर से ये निर्मित है, ठीक है। यहाँ ब्रह्माणी, इंद्राणी और महिषासुर मर्दानी की प्रतिमाएं यहाँ से प्राप्त हुई हैं। कहाँ से? चौसठ योगिनी मंदिर से, ब्रह्माणी की, इंद्राणी की और महिषासुर मर्दानी की प्रतिमाएं। अगला जो मंदिर है वो है वामन मंदिर। यह मंदिर विष्णु के वामन अवतार को समर्पित है। ये Khajuraho के मंदिर के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको इसमें दे रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सभी टेम्पल, सभी मंदिरों के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन में बनता है, तो आपको इसी तरीके से याद रखना है। इसके भूविन्यास में सप्तरथ, गर्भगृह, अंतराल, महामंडप और तथा मुखमंडप इसमें स्थित हैं। कहाँ पर? बावन मंदिर में।
अगला मंदिर है Khajuraho का जवारी मंदिर। सन 1075 से लेकर 1100 ईस्वी के बीच में निर्मित इस मंदिर के संपातिक संरचना के प्रदक्षिणा पथविहीन गर्भगृह अंतराल और मंडप विद्यमान है, ठीक है ना। इसका नाम है जवारी मंदिर। 1075 से लेकर 1100 ईस्वी के बीच में यह मंदिर का निर्माण किया गया है। अगला जो मंदिर है हनुमान मंदिर, जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी पहले ही दे चुका हूँ, है ना। राजा चंद्रदेव वर्मन ने इसका निर्माण करवाया था। Khajuraho की तरफ जाने वाले रास्ते पे जब भी आप रास्ते से गुजरते होंगे तो Khajuraho के की तरफ पे जब जाते हैं उसी रास्ते पर यह हनुमान मंदिर तीन मीटर ऊंची प्रतिमा एक चबूतरे पर स्थित है, ठीक है ना। और इस मूर्ति का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसके शिलालेख पे ये उत्कीर्ण है कि ये मंदिर कब 922 ईस्वी का है, यानी कि जो शिलालेख है उस शिलालेख पर 922 ईस्वी का वर्णन दिया गया है और ये इस हिसाब से Khajuraho का सबसे पुराना मंदिर है, ठीक है ना। मतलब शिलालेख पे ये पूरी तरीके से लिखा गया है और इसको राजा चंद्रदेव वर्मन ने ही इसका निर्माण करवाया था, ये सभी कई किताबों में ये पाया गया है, ठीक है। तो हनुमान मंदिर का निर्माण किसने करवाया है Khajuraho में? राजा चंद्रदेव वर्मन में, जिसने कि चंदेल वंश की स्थापना की थी और इस हिसाब से ये सबसे पुराना मंदिर है और यहाँ के शिलालेख पे ये उत्कीर्ण है, ठीक है। हनुमान मंदिर यहाँ पे कि तीन मीटर ऊंची प्रतिमा एक चबूतरे पर स्थित है। अगले जो मंदिर है वो जैन मंदिर है, यानी कि बाद में जैन मंदिरों का भी यहाँ पे निर्माण हुआ। Khajuraho में जो भी मंदिर बना बनवाए गए उनमें तीस मंदिर आज भी यहाँ पर उपस्थित हैं, यानी कि टोटल बाईस की तो यहाँ पे खोज हो चुकी है। बाकी की जो आठ मंदिर हैं, बाईस जो मंदिर हैं वो हिंदू धर्म शैली के हैं, ठीक है ना, हिंदू धर्म से हैं। और जो आठ मंदिर हैं वो जैन जैन धर्म से आ, के बनाए गए हैं। तो क्या है, इनमें से जो आठ मंदिर हैं वो जैन मंदिर के हैं। जैन मंदिरों की वास्तुकला अन्य मंदिरों की शिल्प से मिलती जुलती है। सबसे बड़ा मंदिर जो है वो है पार्श्वनाथ का मंदिर। जो पार्श्वनाथ का मंदिर है वो सबसे बड़ा है। इसका जो निर्माण काल है ये 950 से लेकर 1050 ईस्वी के मध्य में है, ठीक है ना। ये बासठ फुट लंबा, इकतीस फुट चौड़ा मंदिर है। इसकी बाहरी भित्तियों पर तीन पंक्तियों में, तीन जो पंक्तियां हैं उसमें जैन मूर्तियां इसमें उत्कीर्ण की गई हैं। ध्यान रहे कब बनवाया था, इसका निर्माण कब हुआ था, 950 से लेकर 1050 ईस्वी के बीच में इसका निर्माण हुआ, ठीक है ना। और ये सबसे बड़ा मंदिर है Khajuraho का। अगर जैन तीर्थ में माना जाए, जैन जैन तीर्थों में सबसे बड़ा मंदिर जो है Khajuraho में वो है पार्श्वनाथ का मंदिर। 950 से लेकर 1050 ईस्वी के बीच में इसका निर्माण करवाया गया और ये बासठ फुट लंबा और इकतीस फुट चौड़ा है। इसकी बाहरी भित्तियों पर मैं बता चुका हूं आपको, तीन पंक्तियों में, तीन जो पंक्तियां हैं लाइन से रो में, ठीक है ना, उसमें जैन की मूर्तियां, जैन मंदिर जो जैन धर्म है उनकी मूर्तियों को यहाँ पर उत्कीर्ण किया गया है, यानी उकेरा गया है, यहाँ पर बनवाया गया है। अगला जो मंदिर है जैन तीर्थ का वो है आदिनाथ मंदिर। यहाँ पे पार्श्वनाथ मंदिर के बारे में बता चुका हूँ, अब है आदिनाथ मंदिर। यह मंदिर गर्भगृह आदिनाथ प्रतिमा स्थित होने के कारण यह जैन मंदिरों के नाम से जाना जाता है, क्योंकि गर्भगृह में यहाँ पे आदिनाथ की प्रतिमा स्थापित है, इस कारण से यह मंदिर जैन मंदिर के नाम से जाना जाता है। शैली के आधार पर यह मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में निर्मित किया गया था, यानी कि जिस प्रकार जिस प्रकार की शैली यहाँ पे पाई गई है वो शैली ग्यारहवीं शताब्दी के समीप की पाई गई है और ये उसके उत्तरार्ध में यानी कि ग्यारहवीं शताब्दी जब खत्म होती है या फिर उसके बाद की उस समय ये मंदिर का निर्माण किया गया आदिनाथ मंदिर का, जो कि जैन धर्म की संबंधित ये मंदिर है। यहाँ पे कि आदिनाथ की प्रतिमा स्थापित है, इस कारण से ये जैन मंदिर के नाम से जाना जाता है। अगला जो मंदिर है Khajuraho का वो है चतुर्भुज मंदिर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है चतुर्भुज मंदिर, इसके बारे में भी एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। Khajuraho का मंदिर है चतुर्भुज मंदिर, इसको आपको ध्यान रखना है। इस मंदिर में प्रदक्षिणा पथ रहित गर्भगृह, अंतराल मंडप तथा मुख मंडप है। ये मंदिर एक साधारण चबूतरे पर स्थित है। Khajuraho में ये एक ऐसा मंदिर है यहाँ पे कि मिथुन मूर्तियों का अभाव है। मिथुन मूर्तियां यानी कि जो कि एक आलाप मिलाप की मूर्तियां वहां पर पाई जाती हैं, वो मूर्तियां इस मंदिर में नहीं है। जो चतुर्भुज की मंदिर है यहाँ पर ये मूर्तियां स्थित नहीं है, अन्य मूर्तियां यहाँ पर हैं। सिर्फ ये मूर्तियों के अभाव इस मंदिर में है, जो कि एक अलग तरीके की एक स्थापित कला और मूर्ति कला के बारे में यहाँ पर प्रमाण मिलते हैं। इस मंदिर का निर्माण काल कब हुआ? ग्यारहवीं ग्यारह सौ ईस्वी की के आ, में माना जाता है ये, ठीक है ना, इस मंदिर का निर्माण। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर Khajuraho में हर वर्ष Khajuraho नृत्य समारोह, Khajuraho समारोह, ठीक है ना, यहाँ पर आ, किया जाता है और ये होता है हर साल फरवरी में। फरवरी मार्च में Khajuraho का एक नृत्य समारोह का आयोजन किया जाता है। एक सप्ताह चलने वाले इस सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए Khajuraho के मंदिर के पश्चिम समूह में एक पटप्रस्थ की तरह इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो पश्चिम की तरफ में जितने भी मंदिर हैं, ठीक है ना, उन मंदिर को के सामने ही बनाया जाता है पूरा का पूरा Khajuraho समारोह, और उसके पीछे ये पूरे के पूरे मंदिर दिखते हैं, ठीक है ना। पश्चिम समूह को एक पृष्ठ पट की तरह इस्तेमाल किया जाता है और फिर ये Khajuraho का समारोह संपन्न होता है, जो कि कब होता है? फरवरी और मार्च में इसका समारोह होता है Khajuraho में, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये था पूरा का पूरा Khajuraho पर्यटन स्थल पर पूरी जानकारी। आपको ये जानकारी कैसी लगी जो कि मैंने Khajuraho के ऊपर दी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, और साथ ही साथ अन्य फैक्ट्स जो कि Khajuraho के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे वो सभी मैंने इसमें डिस्कस किए। वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक जरूर करें और शेयर करें अपने सभी ग्रुप्स में, जिससे कि अन्य लोग भी देख पाएँ। और मेरा चैनल मैं बार बार कह रहा हूँ, चैनल के साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं और सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन से आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे और सारे वीडियोज देख पाएंगे।
इसी के साथ में अब मेरा ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अगले फैक्ट्स के साथ में मध्य प्रदेश के जितने भी पर्यटन स्थल हैं उसके लगातार मैं वीडियोस अब लाता रहूंगा। सभी पर्यटन स्थल के बारे में आपको जानकारी मेरे चैनल के माध्यम से मिलेगी, जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होंगे और सभी के बारे में आप अच्छे से अध्ययन मेरे चैनल के माध्यम से कर पाएंगे, जो कि एग्जाम्स के लिए आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। तो इसी के साथ अपना ये वीडियो समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो लेके फिर हाजिर होऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।